Hello friends, welcome to my YouTube channel S W G study with Gurucools. और आज हम पढ़ने वाले हैं about interview method. Interview method which is another important method for the research, जिसकी हेल्प लेके बहुत सारे साइकोलॉजिस्ट अपने रिसर्चेस करते हैं। तो आइए पढ़ते हैं about the interview method. Friends, interview method क्या है? वैसे आपको इसका बारे में पहले भी बहुत नॉलेज होगी, बट आज हम इसको और डिटेल में पढ़ते हैं एंड साइकोलॉजी में इसका क्या उपयोग है, कैसे रिसर्च की जाती है, उसके बारे में हम पढ़ेंगे। So interview method of research is basically क्या है, it's a conversation with a purpose. जैसे आप और मैं भी बात कर रहे हैं, मतलब एक तरह की कॉन्वर्सेशन हो रही है, बट इसमें क्या होता है, it's a conversation with a purpose. इसका कोई गोल होता है and it is non experimental in design. Experimental method मैं लास्ट वीडियो में डिस्कस कर चुकी हूँ, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो प्लीज़ उसको देखिए। और इंटरव्यूअर इसमें क्या होता है, इसमें होता है एक इंटरव्यूअर और एक होता है इंटरव्यू। इंटरव्यूअर वो जो इंटरव्यू ले रहा है और इंटरव्यू वो जो दे रहा है। And it is basically one to one conversation, मतलब फेस टू फेस या one on one basis of conversation होती है यूजुअली, जिसमें कि क्या करते हैं, डिटेल्ड पर्सनल इन्फॉर्मेशन लेते हैं रिसर्चर्स और psychologist from the individual using the oral questions. इसमें ओरल क्वेश्चंस लिए जाते हैं इंटरव्यू में, जबकि क्वेश्चनर्स में क्या होता है, रिटर्न फॉर्म में लिया जाता है। So interview is widely use to supplement and extend our knowledge about an individual thoughts, feelings and behaviour. मतलब किसी भी इंसान के थॉट्स, फीलिंग और बिहेवियर को समझने के लिए हम क्या करते हैं, इंटरव्यू लेते हैं। एंड बहुत सारे लोग इसको जो इंटरव्यूज को मानते हैं कि ये हमें क्वांटिटेटिव और क्वालिटेटिव डेटा दोनों ही दे सकते हैं। एंड इससे हमें पता पता चलता है कि कैसे कोई पर्सन है, इंडिविजुअल है, फील करता है और बिहेव करता है। एंड इससे हमें पार्टिसिपेंट्स के थॉट्स, फीलिंग्स और बिहेवियर के बारे में भी पता चलता है। Now there are various type of interviews जो कि हम पढ़ने वाले हैं। जो फंडामेंटल जो टाइप्स हैं वो हैं structured एंड नॉन स्ट्रक्चर्ड। तो first one is the structured interview. Now structured interview का क्या मतलब है? structured interview मतलब ये हमें QualitativeResearchMethod है, where the interview set a prepared close ended question. Close ended question का मतलब क्या है, एंड में क्वेश्चन मार्क लगा हो, मतलब वो जो क्वेश्चन है बंद हो। जैसे कि what is your name, how do you feel, this kind of questions are close ended. Open ended questions कैसे होते हैं, what you like, how do you feel if I give you something, like जो open-ended हो, जिसमें कि सामने वाले इंटरव्यू को चांस मिल रहा है वो कुछ भी फील कर सके, है, उसको बोलते हैं open-ended. क्लोज एंडेड मतलब क्लोज हैं, क्वेश्चन मार्क लगा हुआ है एंड में। सो इन दिस फॉर्म जो कि structured interview में क्लोज एंडेड क्वेश्चंस यूज़ किए जाते हैं, मतलब जो इंटरव्यूअर है उसको पहले से ही तय क्वेश्चन का सेट मिलता है और उसको वही फॉलो करना पड़ता है, एग्जैक्टली सेम वर्ड बोलने पड़ते हैं। एक पेपर में लिखा रहता है, वो अपने वर्ड्स को भी चेंज नहीं कर सकता, उसको सेम फॉर्मेट में, मतलब फॉर्मेट जो है सभी के लिए चेंज रहता है, वो चाहे कितने भी पार्टिसिपेंट्स हो और कितने ही इंटरव्यू हो। तो ये एक स्टैंडर्डाइज्ड फॉर्मेट यूज़ करता है, asking the same questions to each interview and in the same order. Even इसमें ऑर्डर भी चेंज नहीं कर सकते हैं और सेम क्वेश्चंस इंटरव्यू इंटरव्यू से पूछते हैं, पार्टिसिपेंट से पूछते हैं। और इंटरव्यूअर जो है डेविएट नहीं कर सकता फ्रॉम इंटरव्यू, मतलब ना वो जो टॉपिक है उसे डेविएट भी नहीं कर सकता, कुछ और डिटेल में भी नहीं पूछ सकता, सिर्फ क्लैरिफाई कर सकता है the meaning of the question. अगर पार्टिसिपेंट ये पूछता है कि मीनिंग क्या है क्वेश्चन का, तब वो थोड़ा सा बता सकते हैं, ज़्यादा डिटेलिंग इसमें पॉसिबल नहीं है। So the structured interview is also known as the formal interview like a job interview, मतलब बिल्कुल फॉर्मल तरीके से होता है on table and chair, face to face, जहाँ पे ये एक पहले से ही structured सेट ऑफ क्वेश्चंस होते हैं, पार्टिसिपेंट से पूछे जाते हैं, पार्टिसिपेंट इसमें जवाब देता है। नाउ इसकी कुछ स्ट्रेंथ हैं, कुछ लिमिटेशंस हैं। अब स्ट्रेंथ क्या है, ये ईजिली से इसका जो रिजल्ट है वो रेप्लिकेट कर सकते हैं अगर fix set of close question पूछा जाता है तो, मतलब रिसर्चर्स इस एक्सपेरिमेंट को रिपीट कर सकते हैं, इसके कॉन्सिक्वेंसेस रिजल्ट को रिपीट कर सकते हैं, रेप्लिकेट कर सकते हैं, क्योंकि अगर same set of question participant से पूछा जाता है। And it is very easy to quantify, मतलब इसके स्टैट्स निकालना बड़े ईजीली हो जाता है क्योंकि सेम सेट ऑफ क्वेश्चंस हैं, कुछ इधर उधर के और नॉलेज इसमें ऐड नहीं होती, तो इसमें जो है रिलायबिलिटी इंक्रीज हो जाती है अगर हम structured interview को यूज़ करते हैं। एंड structured interview क्या, it is very fairly quick, बहुत जल्दी से कंडक्ट कर सकते हैं क्योंकि इसमें इंटरव्यूअर को इतना सोचना नहीं पड़ता, सेम सेट ऑफ क्वेश्चंस है, जैसे उसको रिपीट करने होते हैं, बोलने होते हैं, and many interviews can take place within a short amount of the time, मतलब थोड़े से ही टाइम में बहुत सारे पार्टिसिपेंट्स का इंटरव्यू लिया जा सकता है। This means a large sample can be obtained resulting into the finding being representative and having the ability to be generalize to the large population. मतलब हम ज़्यादा से ज़्यादा पॉपुलेशन, ज़्यादा से ज़्यादा सैंपल का इंटरव्यू ले सकते हैं एंड जिसके बेसिस पे हमें लार्ज सैंपल मिलेगा, और जब लार्ज सैंपल मिलेगा तो हम उसको एक लार्ज पॉपुलेशन का रिप्रेजेंटेटिव बना सकते हैं और जनरलाइजेशन कर सकते हैं। तो ये है इसकी स्ट्रेंथ।
तो लिमिटेशंस भी हैं। लिमिटेशन इसकी क्या है कि ये बिल्कुल फ्लेक्सिबल नहीं है, इसमें जो है इंटरव्यूअर कुछ अपनी तरफ से ऐड नहीं कर सकता, पूछ नहीं सकता, न्यू क्वेश्चंस नहीं पूछे जा सकते हैं जो इंटरव्यूअर को लग सकता है उस टाइम कि, अ, मैं पूछ लूँ, अ, on the basis of the knowledge, but वो नहीं कर सकता क्योंकि उसको एक structured pattern of interview follow करना पड़ता है। It lacks details and only close questions can be asked which generates only quantitative data. This means researchers won't know why a person behave in a certain way. अगर मान लो हम किसी बिहेवियर पे, लाइक फॉर एंगर इश्यू पे इंटरव्यू ले रहे हैं कि कब कब इनको गुस्सा आता है, बट क्यों आता है वो क्वालिटेटिव इंफॉर्मेशन हमें नहीं मिलेगी, हमें सिर्फ क्वांटिटेटिव मिलेगी कि हाँ आता है, नंबर्स मिलेंगे, not the quality. तो ये है कुछ लिमिटेशन structured interview की। And next fundamental type of interview है unstructured interview. Unstructured interview जैसे कि नाम से पता चल रहा है कि इसमें कोई भी स्ट्रक्चर नहीं होता है and we can use any set of question, मतलब पहले से कोई pre decided set of question नहीं होता, open-ended क्वेश्चंस होते हैं like fill in the blanks kinds के होते हैं and these questions are basically based on the specific research topic, research topic पे बेस्ड होते हैं and this allows the interviewer to follow into a natural conversation, मतलब एक नेचुरल कन्वर्सेशन के फ्लो में जिस तरीके से चलते आते हैं एंड उस तरीके से क्वेश्चन पूछते आते हैं, कोई पहले से ही pre decided set of questions नहीं होता है। इसमें इंटरव्यूअर को चांस मिलता है कि वो मॉडिफाई कर सकता है अपने क्वेश्चंस को जो कि कैंडिडेट के स्पेसिफिक एक्सपीरियंस को सूट करते हैं। अब ऐसा हो सकता है कुछ जो कैंडिडेट्स होते हैं वो जिस टॉपिक पे इंटरव्यू लिया जा रहा है उस पर ज़्यादा एक्सपीरियंसड हो तो उससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। मतलब ये कैंडिडेट के लेवल के बेसिस पे इंटरव्यूअर जो है अपने क्वेश्चंस को मॉडिफाई कर सकता है। इसको एक और नाम दिया गया है डिस्कवरी इंटरव्यू। डिस्कवरी क्यों? क्योंकि हम, हमें मौका मिलता है सामने जो पार्टिसिपेंट है उसके बारे में और जानने का और डिस्कवर करने का। And it is more likely a guided interview than a strict structured interview. जो अपना structured interview होता है वो स्ट्रिक्ट काइंड ऑफ इंटरव्यू होता है, where this is little kind of informal interview, kind of guided in observation और डिस्कवरी इंटरव्यू। अब इसके भी कुछ स्ट्रेंथ्स और लिमिटेशंस हैं। ना उसकी स्ट्रेंथ क्या है कि flexibility, it provides the interviewer flexibility and जो कि इंटरव्यूअर अपनी कन्वर्सेशन के हिसाब से अडेप्ट कर सकता है, चेंज कर सकता है depending on the respondents and the candidates.
It generate the qualitative data, जैसे कि मैंने बताया कि इसमें इंटरव्यूअर को चांस मिल रहा है, वो और डिटेलिंग पूछ सकता है। जैसे कि अगर गुस्से के ऊपर, एंगर के ऊपर रिसर्च हो रही है तो क्यों होती है, कब कब आता है, क्यों आता है, किस टाइम आता है, आप क्या करते हो एंगर को कम करने के लिए। तो such type of qualitative questions can be put up to the candidate. तो और डेप्थ में नॉलेज मिल जाती है एंड इसमें जो रिस्पोंडेंट है अपने ओन वर्ड्स में एक्सप्लेन कर पाता है और इंटरव्यूअर भी अपने वर्ड्स में क्वेश्चंस को पुटअप कर सकता है। तो एक बहुत रियल सेंस ऑफ एक्सपीरियंस देता है इंटरव्यूअर को, ताकि वो सिचुएशन को समझ पाए कि सामने वाला जो कैंडिडेट है वो ऐसा एक्ट और रिएक्ट क्यों करता है। सो, जिससे कि जो रिजल्ट्स आते हैं उसकी वैलिडिटी इंक्रीज हो जाती है, इंटरव्यूअर को चांस मिलता है क्लैरिफिकेशन का। सिमिलरली जो कैंडिडेट है, इंटरव्यूअर, उसको भी एम्पल चांस मिलता है कि अपने क्वेश्चंस पुटअप कर सके और क्लैरिफिकेशन कर सके and it can steer in the direction of the interview, कि जिस डायरेक्शन में इंटरव्यू जा रहा है उसको डायरेक्शन प्रॉपर तरीके से मिल पाती है। ना इसकी लिमिटेशंस क्या है? ना लिमिटेशंस हैं, it can be time consuming, जैसे कि डिटेलिंग वाला काम इसमें होता है, डिटेल्स बहुत ज़्यादा हो जाती है क्योंकि जब कॉन्वर्सेशन होते हैं तो एक क्वेश्चन का आंसर देते हैं, उस आंसर में से और क्वेश्चंस निकल के आते हैं, तो टाइम कंज्यूमिंग हो जाता है। एंड जब डिटेल में हमें डेटा मिलता है तो उसको एनालाइज करना, क्योंकि क्वालिटेटिव डेटा मिला तो उसको एनालाइज करना भी टाइम कंज्यूमिंग हो जाता है। और इसमें जो इंटरव्यूअर होता है वो हाईली ट्रेंड होना चाहिए, क्योंकि such type of interviewer need proper training and employing तो बहुत एक्सपेंसिव हो जाता है, not as cheap as collecting data and question. जैसे कि structured interview में इतने प्रोफेशनल साइकोलॉजिस्ट या रिसर्चर नहीं चाहिए, क्योंकि एक प्रॉपरली सेट ऑफ क्वेश्चन दिया हुआ है, but in this case there should be a well trained psychologist और अ साइकोलॉजिस्ट ट्रेनर जो कि इस टाइप के इंटरव्यूज ले चुके। कौन से? Unstructured के। For example certain skills may be needed by the interviewer, जैसे कि उसको रैपो कैसे एस्टैब्लिश करनी है, कब कैसे कहाँ प्रोब करना। अब ऐसा नहीं हो कि उस जगह पे प्रोब कर दिया जाए जो कि कैंडिडेट बहुत हर्टफुल है, है ना, और उसी को बार बार प्रोब कर करके पूछा जा रहा है, तो सामने वाले कैंडिडेट के सेंटिमेंट्स को भी समझना बहुत ज़रूरी होता है। उसके साथ रैपो एस्टैब्लिश करके ही आप और मतलब इंटरमीडिएटिंग क्वेश्चंस पूछ सकते हैं, पर्सनल क्वेश्चन पूछ सकते हैं। अगर आप रैपो एस्टैब्लिश नहीं करी है, ये सब के लिए एक प्रॉपर ट्रेंड साइकोलॉजिस्ट की आवश्यकता होती है, तो ये थोड़ा सा एक्सपेंसिव मेथड हो जाता है। एंड नेक्स्ट is the friend, ये जो होता है one to one type of interviews होते हैं, और एक होता है focus group interview. ना focus group interview में क्या होता है, ये क्वालिटेटिव अप्रोच है जहाँ पे हमें क्वालिटेटिव Uh, क्या मिलता है, क्वालिटेटिव डेटा मिलता है, where there is a group of the respondent. यहाँ पे एक नहीं ग्रुप है, उनको इंटरव्यू किया जाता है टुगेदर ताकि हम सोशल इश्यूज़ पे काम कर पाएँ, इन डेप्थ नॉलेज ले पाएँ। जैसे रिलीजियस, अ, सेंटिमेंट्स को जानना है, कल्चरल सेंटिमेंट्स को जानना है, किसी एक पर्टिकुलर सोशल और कम्युनिटी के सेंटिमेंट्स के और नॉलेज के बारे में जानना है, तब इस तरीके के ग्रुप इंटरव्यू जो है यूज़ किए जाते हैं। एंड ये पर्पसली सेलेक्ट किए जाते हैं इंटरव्यूज़ को rather than a statistically representative sample of a broader population. मतलब ऐसा सैंपल नहीं लेते कि हम ब्रॉड पॉपुलेशन को रिप्रेजेंट करें, इसमें स्पेशली रिसर्चर जो है अपनी नॉलेज के हिसाब से सिलेक्ट करता है। और यहाँ पे इंटरव्यूअर का रोल क्या होता है, एज अ मॉडरेटर एक्ट करना, कि जो ग्रुप में डिस्कशन होता है या बात हो रही होती है वो उसी टॉपिक पे हो जिस पे रिसर्च हो रही है, वो ड्रिफ्ट ऑफ ना हो जाए टॉपिक से। एंड यहाँ पे moderator will also act as a participant act कर सकते हैं in the terms of the appearance to make discussion more fruitful और ज़्यादा से ज़्यादा एडुकेट नॉलेज उसमें से डिस्कस और निकाली जा सके। सो, यहाँ पे इंटरव्यू जो है it, it act as a, he act as a control and जो डोमिनेंट टॉकर्स हैं और जो शाई पार्टिसिपेंट्स हैं इनके बीच में बैलेंस बनाने की कोशिश करता है या कोशिश की जाती है ताकि इसमें जो ज़्यादा से ज़्यादा जो नॉलेज है वो निकाल पाएँ। तो ये इस टाइप को बोलते हैं focus group interview. तो friend this was about the, uh, different types of interview. एक और टाइप रह गई है, that is the semi structured interview, वो मैं नेक्स्ट वीडियो में करूँगी क्योंकि वीडियो बहुत लंबा हो जाता है। तो friend this was about the types of the interview. I hope आपको वीडियो वर्थफुल लगेगी। अ, अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लगती हैं तो प्लीज़ शेयर एंड सब्सक्राइब करिए, कमेंट करिए, लाइक करिए और आप ये भी बता सकते हैं कि किन साइकोलॉजी टॉपिक्स पे आपको वीडियोस चाहिए। I will love to make videos on those topics. Thank you.